हेलो दोस्तों आपका स्वागता आपके अपने चैनल हमारे जीवन के हिस्से में आज हम बना रहे हैं बहुत ही यमी टेश्टी नास्ता यह बहुत पोश्टिक होता है यह वेजी टेवल से ही बनेगा इसमें हम तीन चीज मिक्स करेंगे देखिए आगे जो जो चीज हम मिक्स करेंगे हम बताते हैं हमने जो वेजी टेवल आपको दिखाईए उनको कद्दू कस कर लिया है जिसमें प्यार टमाटर गोवी गाजर धनिया और हरी मिर्ज ली थी देखिए इस तरह है आप इसमें जो भी वेजी टेवल और डाल सकते हो हमारे पास यह थी तो हमने यह ही डालिया है अब हमने अजो आइन एक चम्मच लिये इसमें हम आदा कटोरी सूजी और हम इसमें आदा कटोरी वेशन और एक कटोरी आटा लेंगे दोस्तों अब हम एक बड़ा चम्मच इसमें ओल लेंगे स्वादा नुसार नमक लेंगे आदा चम्मच हपाउडर लेंगे एक पिंच से अधे करस कर लिया अद्रक का पेश्ट लिए और काली मिर्च पाउडर लेंगे इसमें लाल पाउडर नहीं डाल रहे हैं और चम्मच की सादा से अच्छी सी मिक्स कर लींगे इसके बाद हम इसमें पानी से एक घूल तयार करेंगे देखिए अब ये गाड़ा है अभी हमने इस तरह का घूल बना के तयार करना है जो चम्मच पर ऐसे करने पर रुखना रहा है रिविन की तरह एक पैटर्न बन रहा है देखिए हमने 10 मिनट के लिए इसे रेश्ट के लिए रख दिया है और हमने पैन को रख दिया गैस पर मीडियम टू लोग पर अब हम एक वार अच्छे से इसे गुमा लेंगे पैन में हमने एक चम्मच से चारो तरब तेल को फैला लिया है देखिए तेल गरम हो चुका है तो हम इसमें पराठे की जैसा आकार देंगे इस मिसरन का आप जितना इसे फैला सके चारो तरब इतना फैला सकते हो बड़ा चोटा कैसे अभी साइच का बना सकते हो हमने चम्मच की साथा से इसे पलटा है नीचे से खटा के चारो तरब से जिससे चिपके ना और यह उपर वाला जो परत दिख रही है ना वह विल्कुल सौफ्ट गीला प्रण जो होता है ना वह खतम हो जाएगा तब हम इसे पलटी मारिंग है देखिए हमने इसमें ओयल लगा है उपर की साइड जब पलटी मारिंग तो यह नीचे की साइड और लग जाएगा दोनों साइड से अलट पलट कर हमने पराठे को सेख लिया है एक पराठः जाइसा में लग वह बना हैं हमीसे पराठः भी बोल सकते है या चीला भी बोल सकते है इसका रहिँक हे बहुत खानव में यमी टेस्टी है हमने बहुत बार बनाया है देखिए दोस्तों आप भी बना कर देखना यदि हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए वीडियो को चैनल को सस्क्राइब कीजिए थेंक्यू फूर वाचिंग वीडियो